हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे किरन सामान निग्यान के बारे में तो इसमें हम टॉपिक देख रहे थे भारती है इतिहास के बारे में तो हम लोग भारत का इतिहास देख चुके थे, भारती इतिहास की मतपूर्ट तिथियां देख चुके थे, अब इसमें बात करना है हम लोगों को, प्राचीन भारती इतिहास के स्रोत, ठीक है, याद रखिए, चितने भी ये चेप्टर खतम होते जा रहे हैं, वो सभी किरन सा प्रामान नग्यान के नाम से जो प्लेलिष्ट में सूची बनी हुए है, उसी में डले हुए है, तो चलिए प्राचीन भारती इतिहास के स्रोत देखते हैं, तो पहले देखेंगे हम लोग सबसे पहले, पुरातात्विक्स रोत, फिर साहित्तिक स्रोत, फिर विदेशी यात प्रात्रियों के विब्रहंदे के लिए तो पुरातात्विक स्रोत प्राचीन भार्थी इतिहास को जानने के लिए पुरातात्विक सामग्रियां सरवादिक प्रमाडे थे हैं। अभी लेक फासार सिलाओं इस्थमों ताम में पत्तों दीवारों मुद्राओं इवन पितिमाओं पर उल लिखे थे हैं। अभी लेकों के अध्यन को क्या कहते हैं इपी गिराफी याद रखना। भादिये प्राचीन पाटनिये अविलेक असोग के हैं जो फ्राक्रत भासा में हैं। याद रखिए सबसे पहले असोग ने जो अभी लिख लिखवा है उन्हीं को पढ़ा जा सकता है पठनिये जो फ्राक्रत भासा में हैं। पूर है दरावाद राज में सिर्फ मास की वो गुर्जरा मद्धिपदेश में हैं एमपी में सिर्फ प्राप्त अभी लिखों में असोग के नाम का इसपर्ट लेक ये उसे फ्रया देवताओं का प्रिये प्रिये दर्सी राजा कहा गया है। आगे बात करते हैं। है डाईसे भाई का पाकिस्तान एपंबब अपगानिस्तान से प्राप्त असोग के सिला लेकों में यूनाईख एवं आर्मैविक लिपीओं का पेउग की गया असोग के अबजीकों को पढ़नाए इस परनए में इस तरद्भितम जेम्स फ्रेंशेब कोThis 1837 में सभलता फ्राप्तमील तो पूंचा जा सकता है असोक के इस्तम लेखों को सबसे पहले किसने पढ़ा था भी लेखों को तो जैम्स प्रेंसेप ने 1837 में ठीक है आगे बात करते हैं सरबादी प्राचीन अगले 25 सोईसा पूर्प के हडपा कालीन हैं जो महरों पर भाव च पित्थम सड़ी के अबलेखों में अधिकारों और जंता के लिए जारी किये गए सामाजिक आर्थिक एवब पिसासने का राज्या देशों एवब नेड़ाओं की सूचना रहती है जैसे असोक के अबलेख ठीक है दुतिय सेड़ी के अनुष्ठानिक अबलेख जने बहुत जैन वेशनाव सभ आदी संपदायों के मता नुवयाईयों ने इस्थमों पिस्तर फलकों मंदरों एवब पितिमाओं कव परुत्किन कराया तितिय सेड़ी के जो बेबलेख हैं जिसमें राजाओं की विजय विसस्तियों की का अख्यान तो है लेकिन उनके दोसों का उलेख नहीं है कुछ मत्पूर जो अबलेख हैं उने देख लेते हैं हम लोग यह अबलेख हो गए और यह सासक एवम अबलेख की विसस्ताएं हैं तो सबसे पहले हाती पुपा अबलेख तिती रहत अबलेख है एक कलिंग राजा खारव वेल से सम्बन देते हैं ठीव प्रजूना गड़ अबलेख एक गिरनार अबलेख है रुद्ध दामन से सम्बन देते हैं सुदर्शन जील के वारे में जानकारी मिलती हैं फिर नासिक अबलेख है एक गौत्मी बलसरी तथा साथ वाहनों की उपलत दियां प्रयाग अबलेख समुद्गुप्त से सम्बन देते हैं इनकी दिग विजेयों की जानकारी मिलती हैं एहोल अबलेख उलके सिंदूतिय से सम्बन देते हैं मंदसोर अबले मालवा नरेश यसो बर्मन से संब्धे थे रेजसम बोनकर की सेणियों की जानकारी मिलती है ग्वालियर अबले पितिहार नरेश भोस से संब्धे भीत्री एमंजूनागड अबले इसकंद को से संब्धे युड़ों पर विजय का वे वरन हेसमें थे देव पाड़ा अबले बंगाल सासक विजये से संब्धे थे वास खेड़ा और मदूबन अभिले हर्स वर्धन की उपलब्दियों पर पिकाष डालता है। बालागाट एवकारले अभिले साथ वहन की उपलब्दियों से संब्दिते। एवध्या अभिले संगों की उपलब्दियों से संब्दिते। भरहूत अविलेग, सुंग नरेण सब्द, खुदे हुए होने से सुंगों द्वारा निर्मे थे, एरण अविलेग, भानुगुप्त सती पिता का पहला लिखित साथ चे एरण में, ठीक है, एरण अविलेग, पांगे बात करते हैं, गयर राचकी अविलेखों में यमन राजदूत हैलियोडोरस का बेशनगर बिदीसा सिप्राप्त गरोड इस्तम लेख विसेश रूप से उलेखनी है, जिसमें दुप्तिय सताप्दी इसाप पूर किमद भारत में भागवत धर्म बिखसित होने का प्रमाण मिलता है, अंगला भारतवर्स सब्द का सरफिता मुलीक का है, हाथी गुफा अविलेख में. दुर्भीक सब्द का सरफिता मुलेक 100 गोरा अविलेख में मिलता है. एरण मद्विदेश से फ्राक्त वराहे भगबान पर हूड राज तोरमण का लेक अंकित है भूमी अनुदान पर एफ्रया तामे की चात्रों पर उत्कीन है इने में राजाओं और सामन्तों द्वाराओं विचूओं बैम्बनों मंदिरों विहारों जागीदारों और अधिकारियों को दिये गए गाहों भूमियों और राजस समंदी दानों का बिवरण है इसमें यह सबी जो प्राक्त संस्कित तमिल यह वो तेलगु भासाओं में लिखे गए हैं फर हैं बिदेशी अविलेख, बिदेशों से प्राफ्त अविलेखों में A.C.A. माइनर में बुगज कोई नामक है, इस्थल से लगबाग चौदेश सो ईसापूरू का संधी पद अविलेख मिला है, जिसमें मित्त वरुन इंद नासत नामक बैदिक देताओं के नाम मिले हैं त्रे अंगला मिस्ट के तेलू अमनों में मिट्टी की कुछ तक्तियां मिली हैं, जिन पर बेवी लौनिया के कुछ सासकों के नाम उत्करिण है, जो इरान भारत बाभारत के आया सासकों के नामों से नामों जशे हैं पर पार्सी फोलिल एवं वेहिस्तून अविलीकों से ग्यात होता है कि इरानी समराट दारा पिथम ने सिंदू नदी घाटी पर अधिकार कर लिया था आँगे बात कलते हैं मुद्राएं 206 इसा पुरुप से लेकर 390 वी तक कि भारती इतिहास का ग्यान हमें मुखुरुप से मुद्राओं की साहता से प्राप्थ हो पाता है इसके पूरुप के सिक्खों पर लेख नहीं है और उन पर जो चिन बने हैं उनका ठीक ठीक ग्यान नहीं होगा ये सिक्खे आहट सिक्खे कहलाती हैं याद रखिए मुद्राओं को प्योग दान दच्चणा क्रय विक्रय तथा बेतन मल्दूरी की भुकतान में होता था इस समझ सासकों की अनुमती से ब्यापारिक संगों सेडियों ने भी अपने सिक्खे चलाए सर्भादिक मात्रा में मुद्राई मोरोतर काल की मिलती हैं जो सीशा प्रोटीन तामका से चांदी सोने से बनी थी कुसार सासकों दोरा जारी सओड़ सिक्खों में सर्भादिक सुद्धिता थी वहीं गुप्तों ने सबसे अधिक मात्रा में सुर्ण सिक्के जारी किये तो याद रखना सरवाधिक मात्रा में मुद्राएक मोरेतर काल में मिलती है और कुसाणों के सिक्कों में सबसे सुर्ण सिक्कों में सरवाधिक सुध्यता थी वो सरवादिक सुर्ण सिक की गुप्त बंसों ने चलाए जारी किये थे आंगे बात कर दें धातुगों के टुकनों पर ठपा मार कर बनाई गई बुद्ध कालीन आहट मुद्राओं पर पेड मचली सान हाती अहदचंद आधिवस्तूं की याक्ती होती थे मुद्राओं से ततकालिन आर्थिक दसा तथा सम्मधित राजाओं की समराजित सीमा का भी ज्यान हो पाता है कनेश्क के के सिकों में उसका बोध धर्म का अनुवयाई होना प्रमाविड होता है समुद्ध गुप्त के कुछ सिकों पर यूप बना है जबकि कुछ पर अस्व में एक पराक्रम सब दुद्कीन है जिसमें उसे बीना बजाते हुए दिखाए गए हैं इंडो यूनानी तथा इंडो सीथियन सासकों के इतियास के प्रमुक्सरों सिक्कें साथवाहर राजा साथकर्णी की एक मुद्रा पर चलपोत उत्कीन होने से उसके द्वारा समुद्ध विजय का अनुमान लगाए गया है चंदगुप्त दुतिय की व्राग सेली चांदी की मुद्राओं ने उसके द्वारा पश्चिम भारत के सकों पर विजय सूचित होती है इसमारक को भवनों की बात करें उत्तर भारत में मंदरों की कला सेली को नागर सेली कहते हैं उत्तर भारती मंदरों की कला सेली को क्या कहते है नागर सेली याद रखना दच्छिन भारती मंदरों की कला सेली को दरविट सेली कहते है उत्तर की सेली को मंदरों की सेली को नागर सेली दच्छिन भारती मंदरों की कला सेली को दरविट सेली जबकि दच्छिनापत के वे नागर एबं दैविट दोनों सेलियों का प्यों होता है, वेसर सेली कह लाती है, नागर और दैविट का मिस्तरन रूप है वेसर सेली, जावा के बोरु-बुदूर मंदिल से वहा नभी सताथी में महायान बहुत धर्म की लोग पेज़ता रमाडित होती है, बात करते हैं मूर्तिकला मूर्तिकला कुसाण काल, गुफ्तकाल गुफ्तत्तर काल में जो मूर्तिया निर्मित की गई उनमें जन साधारन की धार्मिक आस्थाएं और मूर्तिकला का ग्यान मिलता है कोसाण कालीन मूर्थी कला में जहां बेदेशी प्रभाव अधिक है वहीं गुप्त कालीन मूर्थी कला में सौभाविक्ता परिलक्षित होती है जबकि गुप्त उत्तर काल में सांकितिक्ता अधिक है भरहूत बौद गया सांची अमरावत्ती की मूर्ती कला में जन सामान की जीवन की यतार जहांकी मिलती है बात करते हैं चित कला के बारे में अजन्ता गुफाओं में उतकरीन, माता और सिसू तथम मरडासन, राजकुमारी जैसे चित्रों की सास सरुकालिक है जिससे गुफ्तकालीन, कलात्मक और ततकालीन जीवन की जहलक मिलती है आउसेस आउसेस की बात करें तो पाकिस्तान में सोहन नदी घाटी में उत्खनन द्वारा प्राप्त पुरापासाण युग के पत्थर के खुरुद्रे दोड़े अधियारों औजारों से अनुमाल लगाया गया इभारत में चार लाग से दो लाग बरस इसापूर मानव रहता था दस जार से छह जार इसापूर वह किरसी कार पसुपालन, कपड़ा बुनना, मिट्टी के बरतन बनाना तथा पत्थर के चिकने वजार बनाना सीख गया ठीक गंगाय अमना के द्वाब में पहले काले, लाल में द्रभांड और फिर चित्तित बूरे रंग की में द्रभांड पराप्त हुए मुहन जोदरों में 500 से अधिक मोहरें फिराप्त हुई हैं, जो हडपा संस्किती के निवासियों के धार्व में विस्तवासों की ओर एंगित करती हैं वसाण प्यारंबई बैसाली से 274 मिट्टी की मोहरें मिली हैं कौसामी में ब्यापक इस्तर पर किये गए खुत्खननकार में पुदेयन का राजप्रसाद एवं गोसीता राम नामा की विहार मिलाएं अतरंजी खेडा आदी की खुदाई से ग्यात होता है कि देश में लोहे काफियों 1000 इसापूर के लगभग आरम हो गया था रोमिला था पर इथियास का रहे हैं कि अनुसार लोहे का उपियों 800 इसापूर से में आरम हुआ दच्छिड भारत में अरीक मेडू नामक इस्तल की खुदाई से रोमन सिक्के द्वीब का टुकडा वर्तन आदी मिले हैं इससे यह पुष्टी होती है कि इसा की आरमिक सताब्दियों में रोम तथा दच्छिड भारत की मद्द घंडिश्ट व्यापारिक संब्दे थे अब बात करते हैं लोग साहितिक स्रोथ के बारे में साहितिक स्रोथ धार्मिक स्क्रिव इसमें लोकिक साहित धार्मिक में ब्रह्मन या वैदिक साहित ब्रह्मन डुत्तर डुत्तर या आवैदिक साहित तो सबसे पहले बात करते हैं लोग वैदिक साहित के बारे में वेदिक साहित इसके इंतर के बेद तथा उसे समन्दित ग्रंद पुराण महाकाप एश्मिती आदी है भारत के सबसे प्राचीन ग्रंद बेद का साब्दे करत है ज्यान स्तरेवर्थ परंपरा में सुरक्षत होने की कारण इसे सुरूती भी कहा जाता है ठीक है आगे बात करते हैं कलांतर में बेद ब्यास ने बेदों को संक्लित कर दिया बेद कुल चार हैं रिगवेद सामबेद यजुरबेद अथर विवेद सबसे पहले देखते हैं लोग रिगवेद 1500 से 1000 इसापुर में भारत की सरवादिक प्राचीन रचना रिगवेद में रिग कारत है तरक का रथ है सब्दों तथा चड़ों से युवत मंत रिगवेद मंतों का एक संकलन सहिता है जिने ही यकों के आउसरफ और देवताओं की इस्तित्विम के लिए होत या होता रेसियों द्वारा उचारित किया जाता है रिगवेद की अनेक सहिताओं में से साकल सहिता का ही उपलवद है सहिता का अध संग्रह या संकलन है संपूर सहिता में दस मंडल दस सो चौबीस सूप थें रिगवेद की पांस साखाएं साकल वासकल असो लायन संखायान मंडूक अधी रिगवेद की कुल मंतों की संख्याएं 10600 रिगवेद में इंदे के लिए 250 और अगनी के लिए 200 रिचाओं मंतों का की रचना की गई है याद रखना इंदे के लिए कितना 250 और अगनी के लिए दोसों रिगवेद का दो से साथवा मंदल प्रमाडिक और सेश पिछिप्त माना जाता है बाद में जोड़े गए दसवे मंदल में पहली बार सूद्रों का उलेक किया गया जिसे पूरुस सूद्र के नाम से जाना जाता है देवता सौम का उलेक नवे मंदल में है लोग फिर ये गयती मंद का उलेक भी तीसरे मंदल में है रिगवेद में भी है तीसरे मंदल में गयती मंद जिसकी रचना विश्वा मित्ने की जिस का उलेक तीसरे मंदल में है फिर हाथ है हमारा सामवेद सामवेद दस सामकार्थ होता है संगीद या गान इसमें यगों के आउसर पर गाये जाने वाले मंत्रों का संग रहे हैं इन मंत्रों को गाने वाला उद्ध गाता कहलाता है ठीज़िए सामवेद के दो मुख भागें आर्चिक एवं गान सामवेद की पितम दरश्टा वेद ब्यास के सिक्स जैमनी को माने जाता है सामवेद की पिरमुख साखा है कौतुमिये जैमनिये रनायनिये सामवेद में कुल 1549 रिचाये हैं जिसमें मात 78 ही नहीं है सेस रगवेद से ली ग सामबेद को भारतिय संगीत का जनक माना गया है, इसे याद रखे, कई वाद पूछा जा चुका है, परिचाओं, भारतिय संगीत का जनक किसे माना जाता है, सामबेद को, ठीक है, तरे यजुरबेद, यजुस, सब्दकारत होता है, यग, यजुरबेद सहिता में, यगों को स संपन कराने में सहाईक मंतरों का संग रहें! जिसका ँच्चारण अदहेल यूर नामक पुरोहित द्वारा किया गया है यह गद्ध एबंपद्ध दोनों सेली में याद रखना, यजुरवेद कर्म कांद त्थान बेद है, इस manure दो भाग हैं तो इसमें चंदवद मंत तथा गद्धात्मक बाक हैं, किष्णी अजुरवेद की मुख साखाएं तेत्रिये, काटक, मेत्रायनी तथा कपी, श्ठल, थ्रेसुकल इजुरवेद, इसमें केवल मंत ही हैं, इसकी मुख साखाएं माद्धिन दिन और कर्णू, इसकी सहिताओं को वाज सने भी कहा जाता है, कि की वाज सैनी के पुत्त याग भलक इसके दिरिष्टा थे, इसमें कुल चालीस अध्याएं, फिरा जाता है हमारा अथर विवेद, उप्युक तीनों सहिताओं जहां परलोग संबंदी विस्यों का पित्ती पादन करती हैं, वहीं अथर विवे सहता लौकिक फल पिदान करने वाली है, अथरवा नामक रिषी इसके पित्तम दिरिष्टा हैं, अता है इन्हें के नाम पर इसे अथर विवेद कहा गया है, ठीक है, आँगे बात करते हैं अथर विवेद के बारे में, इसके दूसरे द्रश्टा थे आंगीरस रिषी के नाम पर, इसे अर्थ अथरवा गिड़ रस वेद भी कहा जाता है, अथर विवेद में उस समय के समाज का चित मिलता है, जब आर्याओं ने अनारेओं के अनेक धार्मिक विश्वासों को अपना लिया था, अथर विवेद की दो साखाएं, पिपलाद और सौनग, इस सहता में कुल 20 कांड, 731 सुट, 5987 मंत का संगरह, इसमें लगबग दो 1200 मंत रिगवेद से उद गिरत हैं, इसकी कुछ रिचाएं, यग्य समंदी तथा व्रह्मा बिद्या विश्यक होने के कारण से व्रह्मा बेद भी कहा जाता ह अथर विवेद को, लेकिन इसके अधिकांस मंत लोकिक जीवन से सम्मंदित हैं, इसमें रोगने बारन, तंत मंत, जादू टोना, स्राव, वसीकरन, आसीवाद, इस्तोती, फ्राय निश्चित, औस्ती, अनुसंधान, विवाय, प्रेम, राजकरम, मात भूमी, महा, तमय, आ गरन किया गया है, ठीक, आयुर्वेद के सिध्धान, तथा विवहार जगत की अनिक बातें भी इसमें समाये थे, फिर आता है हमारा ब्रह्मण, गरन्थ, ब्रह्मण, गरन्थ की रचना, यग, यगादी, विद्वानों, द्वारा, विद्वानों का पितिपादन, तथा उ पितिपादक गरन्थ हैं, ब्रह्मण, गरन्थी जहां इस्तुती पिदान है, वही ब्रह्मण, गरन्थ, विद्विधी पिदान है, जो अधिकांसा गद्ध में लिखे गए है, पितेक बेदितु, पितक ब्रह्मण गरन्थ लिखे गए है, बात करते हैं, अरन्यक गरन्थ क के बारे में इसकी रचना अरण्यों अर्थाद बनों में पढ़ाए जाने की निमित होने के कारणे से अरण्यों कहा जाता है इसमें ज्ञान और चिंतन को प्यदानता दी गई है इसमें दार्शिक्न रचनाओं से कि कलांतर में अपनिस्दों का विकास हुए है अब बात करते हैं अपनिसद तो याद रखना है अपनिसदों को बेदानत भी कहा जाता है अपनिसद मुक्ता ज्यानमारगी रचनाए है एक स्वार्ट है याद रखना अपनिसद इसकी मुक्ष विसा है ब्रह्मा बिद्या अपनिसद का साब्दे कहत होता है अपसमीब निश्ठा पूर्वक सद बैठना अधात रहस ज्यानेतु गुरु के समीब निश्ठा पूर्वक बैठना वैसे तो मुक्ती को सनद में एक सो आठ उपनिसदों का उले के बलता है लेकिन सरवादिक प्राचिन और प्रमाडिक बारा उपनिसद माने जाते हैं कौन-कौन से हैं बारे वेहदारन स्वितर और वोस्तिकी और बाराइवाज संकराचार ने आरंबिक दस उपनिसदों पर भास लेका हैं ठीक है बात करते हैं आगे बहुत ही मत हुण है याद रखिए भारत का राष्टी आधर्स वाग सत्त्यमेव जयते मुंडोक उपनिसद से उद्गरत है मुंडोक उपनिसद से लिया गया है सत्तमयो जयती ठीक है सोईतांबर उपसना सोईतासो तर उपनिसद में सरपितम भाक्ती सब्द का उलेक मिलता है उपनिसदों के विकास में गारगी और मित्तिये के साथ दिरकालिक तक ब्रहमन चत्रिये फैस मनिसियों ने बहुत्ते के वदान दिया उपनिसदों में सरवत्ति सद को स्खोजने की सच्ची उतकंठा परीलक्षित होती है नची केता यम का संबाद कंठो कटो उपनिसद में है इपो उपनिसद में गीता का निस्काम करम का उलेक मिलता है ब्रहमन वेहदारन उपनिसद में एहम वेमास में पुनर जन्म का सिद्धान यागवलक गारगी संबाद का वर्डन है फिर आते हैं बेदांगे बेदों सहताओं के रत को सलता से समझने तथम बेदिक करमकान्डों के पिती फादन में सहायतार्थ वेदांग को वेदांग नामक जीवन साहत की रचना की गई है जिनकी संख्याच है वेदांग सिक्छा पहला कल्भ व्याकरण निरूक्त चंद जियोती इसमें सिक्छा पहला उचारन बिदी बेदिक मंतरों के सुद्ध उचारन एवं सुद्ध स्वय क्रिया की बिदियों के ग्यानार्थ लिके साहत को सिक्छा कहा जाता है बेदिक सिक्छा समंदी फ्राचीन साहत पिती साक्षे फिर दूसरा है कल्भ सूथ करमकान कल्ब नामक बेदांक मैं छोटे-छोटे वाक्यों मैं सूत बना कर मत्वू बैदी बिधी बिधानों को पिस्तुत किया गया है सूत ग्रंथों को ही कल्ब कहा जाता है कल्ब सूत चार पिकार के होते है ठीक है जिनमें हैं अंगला है ब्याकर सब्दों की मिमानसा करने वाले सास्त ब्याकरण कहा जाते हैं जिसका संबंद भासा संबंदी नीजमों से हैं ब्याकरण की सब प्रमुक रचना फाड़िनी किरित अश्टध्याई पाचवी सताबदी में इसमें आठ अश्टध्याई और चार सो सूत हैं तो याद रखना अश्टध्याई किसकी पुस्तक है पाड़िनी की इसापूर्ग चोथी सताबदी में कात्यायन ने संस्कित में प्युक्त होने वाले नए सब्दों के ब्याकरण के लिए वाल्तिक लिखे इसापूर्व दूतिय स्ताबदी में पतंजली ने पार्णी की सूत्तों पर महाभास लिखा फ्रे निरूक्त भासा ग्यान किलेश्टर बैदिक सब्दों की संकलन नी घंटू फ्रे चंदों की नाम सहतावों की एवं ब्रह्मन ग्रंधों में मिलते हैं चंद सास्त पर फेड़ गल्म मुनी का ग्रंद चंद सूत उपलब दें परह जियोतिस सुब मूरत में याग्रिक अनुष्ठान करने के लिए ग्रहों तथा नक्षत्तों का ध्यन करके सही समय ग्याद करने की भी दीपो बेडांग जोतिस की उत्पत्ती की सरफ फ्राचीन रचना मगद मुनी बेडांग जोतिस के सबसे फ्राचीन आचारते मगद मुनी जोतिस में कुल चवाली स्लोग है ठीक वेदांग जोती के रिगवेद एवं अजुर्वेद से सम्मन्दे दो ग्रन थे आचार जोती एवं यजुस जोती वेदों की सरीर रचना की दरिष्टी में बेद का पाध हाथ आख कान नाख तथा मुक्रमसा चंद कल जियोते से निरुख सिक्षा तथा व्याकरण कहलाते हैं फिर आता है हमारा पुराण पुराण का साथिक अर्थ होता है प्राचीन अख्यान पुराणों में मत्स पुराण सबसे प्राचीन है याद रखना मत्स पुराण सबसे प्राचीन है पांचवी से चौती सताप्ती इसापूर में पुराण ग्रंत अस्थित में आ चुके थे बरात्मान में उपलद पुराण गुप्तकाल के आस्पास के है पुराणों की संख्या 18 है जिनमें कौन-कौन है पुराणों मत्स पुराण मारकंडे भविस भागवत ब्रह्मन ब्रह्मा बेवर्थ ब्रह्मा वामन वराह विश्नु बायू अगनी नारत पदम लिंग गरुण कुरुम एवं इसकंद ठीक है यह 18 है पुराण यह सबी महापुराण कहलाते हैं पुराणों के अंतरगत हम प्राचीन सासकों की बंसावलिया पाते हैं विश्नु पुराण का संबन्द मौर बंसे हैं याद रखना विश्नु पुराण का संबन्द किसे मौर बंसे मत्स पुराण का संबन्द साथवान बंसे है वायू पुराण का संबन्द गुप्त बंस फुरान सरल एवं विभारिक भासा में लिखे गए जन्ता के ग्रंथें जिन में प्राचीन ग्यान विज्ञान पसुपक्षी वर नस्वती विज्ञान आयोवेद इत्यादी का बेहद बर्डन मिलता है इसमितिया या धरमसास्त धरमसूस्त साहित के कलांतर में इसमिति ग्रंथ का विकास होने के कारण इसे धरमसास्त की संग्या दी गई है इसा पूर्वी दुतिय सिताब्दी से लेकर पूर्व मद्यकाल तथा तक बिभेन इसमिति ग्रंथों की रचना की गई है कुछ पिरमुक इसमितियों इसमिति ग्रंथियों के नाम निम्थों हिए है मनु इस्मती, याकवलक इस्मिती, विश्णु इस्मती, कत्यायन इस्मिती, वेहस्पती इस्मिती, परासा इस्मिती, गौतम इस्मिती, वसिष्ट इस्मिती, नारद इस्मिती, देवल इस्मिती आदी मनु इस्मती सुंग कालीन इसा पुर्विद्यूतिय सत्ति की सरवाधिक तुराची निवब पिरमान के सेज सवी गुप्त कालीन पांचवी सति laugh sen a level की नियुकि isa मनु इस्मिति के विसिद्ध वहसकार हैं मेगा तिति, गोबिंद राज और कुलुक भट और यागवलक इस्मिति के टीका कार हैं विस्सरूप, विग्यानसर, अपरार्ड इत्याज, इस्मितियों, विबिन बर्डों, राजाओं और पदादिक्यारियों की नियम भी दिये ग इस्मिति के मत, पहला स्रोद सूथ, बेदों में बड़ दियाग्य भागों का क्रमबद विवरन, इसकाल भी काल की परंपराओं तथ धार्मिक रूणियों का ज्यान रिगवेत के दो स्रोद, सूथ, अस वालायन, संखायन, यजुलवेत कात्यायन, आप इस्तम्भ, हिरन के बड़ायान, भारद्वाज, मानों तथा वेखानस, सामदेर, लाट्ट, यायन, देहान, एवं आर्से, अथर्व, वेतान, त्रे, ग्रह सूथ, ग्रह सूथ में, ग्रह स्ता स्रम से संबंदित धार्मिक अनुष्ठान, फिर मुख ग्रह सूथ, संखायन, आस्व, लायन, बौधायन, आप, इस्तम्भ, हिरन के सी, भारद्वाज, फारसकर, गौभिल, खादिर, एवं कौसिकें, फिर है धरम सूथ, धरम सूथ, धरम सूथ में, वर्धर्म, राजा की कर्तब, प्राय सिच्च, विधान, नियालाई की इस्तापना, कराधान, धरम सूथ है, वरिशिष्ट, मनो, हाबिस्तम, बोधायान, गौतम, धरम सूथ, सूथों से ही, कलांतर में, इस्मिति गरत्व का विकास हुआ है, फ्रेस सुल्व सूथ, सुल्व सूथ, सुल्व सूथ का ताथपा है, नापने की डोरी, इसमें यक्रिये बेदियों को, निर्मार्दी का बर्डन है, ये आरेयों के ज्यामिति ग्यान के परिचायक है, फित बात करते हैं, सर दर्सन से भारतिये दर्सन का निर्मार्ड गुआ है, जिने में आत्मा, जीव, जगत, ब्रम्मा, इत्यादी को विमिन प्रिकार से समझाने का प्रियास किया गया, भारत यह दर्सन के फिवर्तक देख लेते हैं, दर्सन और उनके फिवर्तक, तो यह दर्सन हैं और फिवर्तक हैं, सांग, कपिल, न्याय गौतम, योग पतंजली, वैसे से कडाद, पूरु महँवान सा, जैमिनी, उत्तर महँवान सा, बाद रायन, ठीप, अब बात कर लेते हैं हम जैएंगो, बहुत साहित के बारे में, तरी पिटक, बिनाय पिटक, सूथ पिटक, अभी धम पिटक, गौतम बहुत की मित्ती विवाद, उनकी सिक्षाओं को विविण, बहुत संक्तियों में, संक्लिद कर, तीन पिटक, पिटारी ओं, विवाजित किया गया, इनमें पहला है बिनाय पिटक, दूसरा सूत्पिटक, तीसरा अभीधम पिटक जिननें त्री पिटक की संग्या दी गई है त्री पिटक पाली भासा में लच्चिती ही याद रखने अब बात करते हैं बिनाय पिटक की इसमें संग संबंधी नीमों, देनिक आचार विचार, विद्धी निसेदों का संगरहें, जिनके निम्न भागें, कौन से कौन से हैं? पाती मुक, फिती मुक्च, इसमें अनुसासन संबंधी विधानों, तथा उनके उलगन पर किये जाने वाले प्राश्चितों का संकलन है, तरे दूसरा है इसमें, सूत्रा विभन्डक, इसमें पाती मुक के नीमों परभास विस्तुत किये गए, इनके दो भागें, महा विभ भीख, खूनी विवण्डक, पितम में बौध विख्चूओं तथा दूतिय में विख्चूडियों, ये तो पिधी एवं निसेद धार बढ़ड़े थे, फिर खंद्रक, इसमें संगिये जीवन संबंधी पिधी, निसेदों का विश्तुत बढ़ड़न है, जिसके महा वग और चुल वग नामक दो भाग हैं, फिर चौत्रा परीवार, फिर रहता है हमारा सूत पितक, सूत पितक, इसमें बोध धर्म की सिध्धान्त, बोध धर्म की सिध्धान्त और तथा उबदेसों का संग्रह है, इसमें पांच निकाय आते हैं, दीग निकाय, मजी निकाय, पित्थम चार में बोध की उपदेस, वार्ताला पिरूम में दिये गए हैं, और पांच बाह है पद्धात्मक, खुद्रक निकाय में कई गरन्त आते हैं, जैसे खुद्रक, पाट, धमपद, उदान, सूत निपाद, विमान बत्थू, पंत बत्थू, थेर गाथा, थेरी ग संग रहे थे, अभी धम में पितक, यह फिस्नोत्तर क्रम में हैं, इसमें दार्षनिक सिद्धान्तों का संग्रा है, इसमें साथ गरन्त हैं, धम संगडी, विवंग, धातु कथा, पुगल पंच्ष्ती, कथावस्तू, यमक, और पठ ठान, पठ ठान अभी धम में पितक सबसे बात की रजना है, जो कुसाण काल में हुई, चौती बौध संग्ती में संकलित की गए, त्री पितकों के इतरिक पाली भासा में निमलिकित, अन बौध गरन्तों का, नांगचन किर्प्ती, मिलिन्द पन्यो, तथा सिंगली अनुसितियों, दीव संस्कित बहुत गरन्तों की बात करने हैं, संस्कित बहुत लेकों में सरवादिक मत्कून नाम, कभी एवं नाटक कार अस्वगोस का है, सरवस्तिवादी संपदाय के चिंतक अस्वगोस करनेश्क की राजव राजसवा में थे, उनकी तीन पिस्मों प्रमुकर रचनाय हैं, किसकी करनेश्क की राजसवा में रहते थे, उनकी तीन पिरमुकर रचनाय हैं, अस्वगोस जी की बोध्यचरित, सुन्दरानन और सारीपुत फिकरन, ठीड़, इसमें थे दो रचनाय महाका, तथा अंतिमरचना नाटक ग्रन्त है, संस्कित में ही लिकित महावस्तू, वस्तू एवं ललित बिस्तार में महत्मा बोध के जीवन, तथा दिववया बादन में परिवर्ती, मौर, सासकों एवं सुंग राजा, पुस्त मित्य सुंग का उलेख मिलता है, फिर आते हैं हमारे जनसायत, जनसायत, जनसायत को आगम कहा जाता है, जिसमें 12 अंग, 12 उपां, 10 पिकीन, 6 छेद सूत, 4 मूल सूत, अनियोक सूत, एवं नंदी सूत की गड़ना की जाती है, इसकी रचना महावी स्वामी की मित्यों के बाद, विविन संक्तियों में, इसवी, पूर्वा, इसापूर, चोत्री सती, सती, एवं छटी सती, इसवी के मद्द हुई है, बारांगों की बाद करूँ, बारांगों में सामिल है, आचारंग, सूत, सूर्कडंग, कंड़क सूत, सूत के तांग, धावंग, समवावयंग, भगवती सूत, नवधम काहा सूत, वास, गदसाओ, सूत, और फिर आटवाय, अंत, गड़दसाओ, ठीक है, इसमें भगवती सूत, बहुत चर्चित रहता है, ठीक है, याद रखी, जैन से सम्बंदी थे, नवभाय हमरा, अड़ुत, त्रो वाईक, वाईक दसाओ, फिर दसवाय, पट, हावा, गरडाग, फिसन ब्याकर, ग्यारवाय है, भी वाग, स्वेयं, बारवाय, दिट्टे, वाय, द्रिश्टी वाग, पिर बारवाय, उपांग है, इसमें, ओप पातिक, दूसरा है, राज फिसनिये, तीसरा है, जीवा बिगम, चौतरा है, फिजा पाना, पास पाई, जम्मुद्वी प्रग्यति, चटवाय, चंद प्रग्यति, साथ बाई, सूर प्रविवर्तित, आट बाई, नरेया वली, नोबाई, कल्पा, कल्पाव संतिका, दस बाई, पुस्पिका, ग्यार बाई, पुस्पिचुलिका, बाई, विश्नी दसा, बात कलते हैं, पिकीड, पिरकीड, दसे, चतु सरन, दूसरा है, आतुर पित्या ख्यान, तीसरा है, भक्ती परग्या, चौतरा है, संस्तार, माजबाई, तंदुल, वितालिक, छटवाय, चंद विध्यक, साथ बाई, ग महा पित्या ख्यान, बात करते हैं, छेट सूत की, छेट सूत, निसीद, महा निसीद, विवार, आचार अधसा, कल्ब, और पंचकल्ब, ठीक, फिर आते हैं, पांच मलसूत, इसमें जैन धर्म के उपदेश, विक्ष्यों के करतब, मूज सूत, ठीक, पांचवे, मूज सूत इसमें जैन धर्म के उपदेश, विक्ष्यों के करतब, बिहार, जीवन, पत, नियम, आधी का बैडन हैं, जिनकी संक्या चार हैं, उत्रा ध्यान, सडा वस्यक, दस बिकालिक, पिंड निव्टी, या पाक्चिक सूत, पाक्चिक सूत, पिर हैं नंदी सूत, एवं जैनियों के सतंत गरंथ, तथा विस्कोस हैं, उप्यूक सभी गरंथ, सौतांबर संपधाय के जैनों प्रिए हैं, या रखी अभी तक जोगी देखें, अब बात कर लेते हैं, देगंबर, देगंबर संपधाय के मतावलंबी इन्हें प्रमाड़क नहीं मानते हैं, कुछ गिरंतों का संक्लन हुआ है दिगंबर मतावलमी भधदबावों की सिक्ठाओं को प्रमाडिक मानते हैं फिर बात करते हैं लोकिक साहेद के बारे में धर्मतर इसमें रामाईड बालमी कृत महाकाब रामाईड में मूल था 6000 सलोक थे जो कलांतर में 12 हजाए और फिर उसके बाद 24 हजार हो गए ठीक है तो याद रखना पहले 6000 थे इसमें रामाईड में सलोक फिर 12 हजार हुए फिर 24 हजार इससे चत्र विस्ति सहिता भी कहा जाता है इसकी रचना संभवता इसा पूर पांचवी सदी सदी में हुई है इसकी पांचवी वस्ता इसा की वारवी सदी में सामने आई कुल मिलाकर इसकी रचना महाभारत के बाद की पितीत होती है यह साथ कांड कांडों में विवक्त है बाल कंड एयुद्या कंड अरण्यक कंड सुंदर कंड किसकंदा कंड कंड युद्ध कंड और उत्तर कंड यह दिकार सा भागों को पिछिप्त माना जाता है फिर आता है महाभारत महाभारत तो बेदवास महाभारत संभवता 10 सधी इसा पुरुप से 4 सधी इसा इस भी तक 4 सधी इस भी तक की स्तिती का आवास देना है पहले इसमें मत 88800 सिलोक थे और इसका नाम जै सहता था विजय सम्मन्दी गिरंत था है बाद में इस लोक संख्या बढ़कर 24,000 हो गए और यह भारत नाम से फिसिद्ध हुआ क्योंकि इसमें बैदिक जन भारत की बंसजों की कत्था थी फिर कलांतर में एक लाग एक लाग स्लोक हो गए और यह सहसरी सहता या महाभारक कहलाने लगा इसमें कत्थोव कत्था हैं बűर्डन और उपदेश हैं मूल कत्था कोर्मॉपाण्टों की योद्किये जो उत्तर बैदिक काल की होसकती है वर्ड नांस का समद बैद उत्तर काल से थी उपदेश्या τमक अंस का समद मौरिप्तन और गुप्तकाल से होसकता है ठीक है आँगे बात करते हैं, महा भारत में 18 परब आदि परब सभा परब बन परब विराट परब ओधयो पर भीषमें परब दोन परब करण परब इसके अलावा हरी वंस इसका परिशिष्ट है जिसमें किष्ण बंस की कथा है खिल परब फिर बात करते हैं आगे हैं अरत्सास्त अरत्सास्त कोटल करत अरत्सास्त मत उन मौर कालीन विधी गरंते याद रखना है अरत्काल की रचना किसनी की कोटल लना है कोटल को बिश्णु गुपत अथवा चाड़क के नाम से भी जाना जाता है याद रखिए कोटल को बिश्णु गुपत अथवा चाड़क के नाम से भी जाना जाता है जो चंदगुप्त मौर का गुरू था अर्थ सास्त 15 अधिकर्णों में विभाजित है जिसमें दुतिय और तितिय सरवादिक प्राचीन है ठीक है याद रुकिए फिर होगा हमारा आंगे बात करेंगे इस ग्रंथ को वर्त्मान सरूप 17 सदी के 17 सन के आरम में दिया गया लेकिन इसमें प्राचीन अंसमौर काली इं समाज और अर्थ तंत पर प्रिकाश डालते है इस से प्राचीन भारती है राष्टन और अर्थ विवस्ता के अध्यन की मत्मूस सामकरी उपलप्त होती है अब ब मतावुलंबी कालिधस, गुप्त समराथ, चन्दो गुप्त दूतिये कि दर्वारी कभी थे कालिधस दोवारा विर्चित साथ पद और नाट गरंतों को कि प्रमाड क्ता सुब्यतित है इनके नाटक ने मिलिकित है ठीज, याद रखे चंदगुप्त दुतिये के दरवारी कभी थे कालिदास जी बात करते हैं सबसे पहले रितु संगार यह कालिदास की पिथम काप रचना है जो छे सरगों, छे रितुयों का एक खंड काप है ग्रीसम, बर्सा, सरद, हैमंत, सिसर, वसंत दूसरा है मेगदूद पूरु मेग तथा उत्तरमेग में विभक्त, खंड काप, वियोकसिंगार की उत्किष्ट रचना है इसमें बात करते हैं लोग कुमार संभव कुमार संभव कुमार संभव, सत्रे सरगों का महाकाप है जिसमें सेवा मंपार्वती के पुथ कुमार कार्थी के कि जनम की कताप बढ़ने थे फिर है रगववंस उन्नी सरगों में विभक्त महाकाप है जिसमें राजा दिलीप से लेकर अगनी वर्ण तक चालीस इक्छाकु वर्ण से राजाओं की शरित चित्रण है फिर है पाँचवा मालविक का अगनी मित्न पाँच अंकों में बटी कालीदास की पितम नाट रचना जिसमें सुंग राजा अगनी मित्न और मालविका की पिनक अथा वर्णित है फिर बात करते हैं चटवा होगा विक्रमों वर्षिये कालिदास का दुतिय नाट ग्रंथ पांच अंखों में फुरुर्वा एबं उर्वसी की पिनक था है फ्रे अभिज्यान सकुंतलम कालिदास की सर्वोत क्रिष्ट नाट रचना साथ अंखों में हस्तिनापुर के राजा दुसेंथ एबं कन्र रिषिगी पालिता पुत्री सकुंतला के सयोग एबं बयोग सिंगार का बड़न करती है फ्रे अंगले भार्वी अठारे सर्वों में विभाजित कीर्टार यूनियम नामक महकाब की रचेता है फ्रे माग महकाब सिसू पाल बद की रचेता है फ्रे स्री हरस बारवी सत्ती गर्डवाल जैचंद नैस दिये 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 चरित महकाब खंड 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 आद्वेत कप पेड़े की रचनाकार है फ्रे महकाब सिसू पालिदास के पूरबरती पिथम नाटक कार तेरे नाटकों के फेड़ेता सफन वास वत्त उरूबंग दूसरा उरूबंग पितीम का अभिसे पंचरात मध्यम ब्यायों दूद गटोत करण भार दूद वाक बालचरित दर्द चारुदत अवी मारक फितिग्या योगंदरार फिर विसाखदत एक गुप्तकाली ने विसाखदत इनकी रचना है मुद्रा राक्षच और दिवी चंद गुप्तम ठीक शूद्रक नहीं अपनी रचनाओं का पात्राज परिवार के इस्थान पर समाज के मध्यम परक की लोगों को बनाया है फिर है हर्स बर्दन 666-647 इसवी तीन नाटकें के रतनावली फिरिये दरस्तिका और नागानंद के लेका के ठीक हर्स आँगे बात करते हैं भावभूती 720 यसो बर्धन कन्योज के तीन नाटकें मालवी मादो उत्तर रामचरित महावीर चरित याद रखना उत्तर रामचरित भावभूती ने लिखा है फिर हैं राजसेकर कन्योज के पितिवी भार राजा, राजयाओं महिंद राओ, महिंद पाल तथा मही पाल की राजसवा में निवास करने वाले पिसिद्ध संस्कित गर्द कभी हैं राजसेकर चार नाटकों एबं एक अलंकार सास्त का फेड़ा किया नों बाल रामायड, बाल भारत, पिचंड पन्डव, वितिस साल भंजीका और कपूर मंजरी, काब्य मिमान सा इनकी प्रमुक रजना है फिर बात करते हैं लोग गद्ध साहित, बाडभट, हरस कालगिन, हरस चरित लिखी इनोंने कादंबरी फिर दंडी, पल्लाव नर सिंग बर्मन, 690-720, काब्यदर्स, दसकमार चरित, अरंती सुंद्री, कथाहिन की अब बात करते हैं इतियाहासिक साहित के बारे में पदमगुप्त परीमल, परमायड सासक मुंज, 992-982 तक इनोंने लेकिये 9 सह सांक चरित फ्रें, बिलहड, कल्याणी के चालुक विक्मादित, सिक्स के कारकाल में 1076-1127, इनने लिखिये विक्रमांक देवचरित फ्रें, कलहड, कलहड ने अपने प्रमुक गरंत राचतरंगनी पूँचा जा सकता है कई बार कूछा जा चुका है, राचतरंगनी किसकी रचना है? कलहड की ये कहां से संब्दे थे? कसमीर से संब्दे थे, याद नहीं राचतरंगनी की रचना कसमीर नरेस जैशंद के काल में हुई जिसमें आठ तरंगों से कसमीर का बारवी सती तक का इतियास बर्डित है राचतरंगनी संस्कित भासा में इतियासी घटनाओं को क्रम बदे रूप से पिस्तुत करने का पिथम प्रियास है फ्रे हमचंद बारवी सती, कुमार पाल चरेत, इनकी रचना है फ्रे है नैचंद सूरी, हमीर काब, फ्रे है जयानक, पितिवी राज, बिजय, फ्रे है वाकपती राज, गोण बाहू, फ्रे है संध्याब कारनन्दी, राम पाल चरेत, ठीक है इनकी रचनाओं आंगे बात करते हैं, कथा साहित कथा थात में गुणा नए, फिसित रचना है, बेहत कथा, फिसाची भासा, साथ वाहन नरे साल, पित्हम दुतिय सदाब्दी का दर्वारी कभी थाई, फ्रे छे मिंद, बेहत कथा मंजरी पिर हैं सौंदेव, कथा सरीतत सागर, फिर हैं बिशनो सरमा, पंचितत संकलन, नारायनवट, हितोब देश, संस्क्रित सिक्चक के पिथम गरंद, अमरसी, अमरकोस लेका हैंने सब्दकोस बात कर लेते हैं हम लोग विदेशी, विदेशीों के कुछ विवरण महत्रों, भारत आने वाले विदेशी यात्रियों एवं लेकों के विवरण से भी हमें भारती इतियास को जानने में साहेता मिलती है, जिनमें अनेक यूनानी रोमन, अर्वी और चीनी यात्री संबले सबसे पहले बात करते हैं यूनानी रोमन लेकों के बारे में, भारतिये स्रोसे सिकंदर के आकमड 325 इसापूर्म की कोई जानकारी नहीं मिलती है, इसके लिए हमें यूनानी स्रोस्तव पर ही आसित रहना पड़ता है, सिकंदर महान के आकमड के समय, एक समकालीन भारतिये राजा सेंडो कोटस का नाम यूनानी लेकों, इस्टेवो येवं जस्टिन ने किया है, बिलियम जॉन्स ने इसकी पहचान चंदगुप्त मौर से की है, एरिन तथा फिलूटार्क ने उसे, एंडो कोटस तथा फिलार्कस ने सेंडो कोटस के नाम से उलिकित किया है, इस्टेवो डायोडोरस फिलैनी एरियन नाम की उनानी विद्वान, क्लासिकल लेकर के रूम में जाने जाते हैं, ट्रेसियस इरानी राजबे, जिसने मात इरानी अधिकारियों से ही भारत जिसे ज्ञान प्राप्त करना अपना विर्वन लिखाए, तरह हेरोडोटस, इतिहास का पिता कहलाने वाला, हेरोडेटस ने अपने ग्रंथ हिस्टोरिका में 25 सताब्दी इसा पुरु के भारत फार संबन्द का बर्डन अनुख सिरुतियों के आधार पर किया है, फ्रे निराकस, नियाकस, नियाकस, अने सेकीटस, एवं आरी इस्टोबूलस, सिकंदर के साथ भारत पाने वाले इन लेक्वकों के विवरन अधिक प्रमाड़ेग हैं, जिनका उतिष अपने देश्वासियों को भारतियों के विशे में बताना है, सेलुकस नेकेटर का राजदूत के रूम में, चंदगुफ्त मोर के दरवार में, 14 वरस तक रहा, इसकी पुस्तक है इंडिका, याद रखना है, इंडिका में प्रमाड़ेग संस्किति के बारे में लिखा है, लेकिन इंडिका का अब प्रफ लग्द नहीं है। जिसके समध में जानकारी उत्तर कानी यूनानी लेकों के उद्रयन्ज के रूम में प्राप्त होती है। फ्रेडाइमेकस, सीरियाई राजा अंतियोकस की राजदूत की रूम में बिंदूसार के दर्मार में रहा है। फ्रेडायोनिसियस, मिसनरेस टालमी, फ्रेडालफस की राजदूत की रूम में असोग के दर्मार में आया था है। बात करते हैं टालमी की जियोग्राफी और फेरिफिलस ओफ दा इरिथियंसी जियोग्राफी लगबग एक सो पचास एसबी के आसपास लिखी गई थी जिसमें फ्राचिन बात ये बहुल वावडिचे वर्डन है फेरिफिलस का अग्यात लेकर असी से 115 एसबी की मद्ध हिंद महासागर की यातुरा पर था जिसने बंदरगाहां और व्यापारिक बस्तूं का बेवर्ण दिया इसमें फिर हैं अंगले हमारे फिलीनी इनकी पुस्ता के नेचूरल हिस्टोरी का इसा की पिथम सदी में यह लेटिन भासा में जिसमें भारत इटली के मद्ध होने वाले ब्यापार तथा भारतिये फसुऊं एवं मरस्तपति खनेजियों का बेवर्ण है इसमें फिलेनी ने रॉम से भारत आने वाले धन के लिए दुख पिकट किया है अगले हमारे चीनी चीनी लेकर भारत आने वाले अधिकांस चीनी यात्री बहु गुप्त दुटिय विर्कमादित के दरवार में भारत आया था तीन सो निन्यारवे से चाल सो चोड़े स्वी तक अपने उसने भारत में विविन इस्थानों का बिरमर किया है आगे बात करते हैं उसने गुप्त कालीन भारत की सामाजिक आर्थिक धार्मिक इस्तितिका वि बार्धन के सासनकाल में भारत आया 16 वर्स तक विविन इस्थानों की यात्रा की छे वर्स तक आलनदा विस विध्याले मेरा एक सिक्छा पिराप्त की उसका यात्रा विवरंह स्री यूकी नाम से पिस्थ है जो हरसकालीन भारत की इस्तिति जानने कमा फूल सरोत है फ्रेही ली इसके द्वारा लिखिच है इंसांग की जीवनी से भी हर्ष कालीन इत्यास की बातिन ग्यात होती है फ्रे इत सिंग, साथवी स्थभदी के अंत में भारत आने वाला चीनी यात्री नालंदा एवं बिक्रम से लाविस्विध्या लए तथा अपने समय की भारत की स्थिती का बैडन किया है इसने फ्रे मा त्वान लिन हर्स के पूर्वी अभियान का बिवर्ण है चारू जुकुआ चोल इतियास का बिवर्ण इसने पिस्तुत किया है फिर बात करते हैं अर्वी लेकब अलवर्णी अबू रह्यान तहकीक एहिंद इसकी पुस्तक है रचना किताबुल हिंद अर्थात भारत की खोच कानून अलमसूदी महमूत गजनमी के आकमड की समय भारत आने वाले इस अर्वी विद्वान ने राजपूत कालीन भारत की वडविवस्ता रीती रिवाज तथा राजनीती इतियास का पिस्संसात मक बढ़न किया है फ्रे सुलेमा नभी सत्ती इसवी में भारत आने वाला अर्वी यात्रस यात्री सुलेमान ने पितिहार और पाल राजाओं के विशे में लखा है फिर उसने पाल समराज को रोहमा धरम या धरमपाल का है फ्रे अलमसूदी बगदाद से आने वाले अलमसूदी ने फितिहा राजाओं का वैडन किया है उपयुक्त लेक्षों के अतरिक तिबती बौद लेकर तारानात बारवी सती के गिरंतों कंग्यूर और तंग्यूर से भी भारती इधिहास का परपिकाट पड़ता है वैनिस इटली का फिसे तियात्री मारको पोलों तेरे भी सताब्दी के अंतर में पंड़ राजी की यात्रा पर आया था इसलिए उसका या त्री बिबरण मूलता दचन भारत से ही समद्थ है तो चलिए दोस्तों लोग इतियास में बात कर रहे से तो इतियास में एक तीसरा टॉपिक है हमारा भारती अथा राचिन भारती है इब आगे बात करेंगे हम लोग प्रगरतीहासिका भारत को झाल झाल